फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं translate all languages app के बारे में। translate all languages app क्या है, कैसे यूज करें। इस ऐप के मदद से आप किसी भी लैंग्वेज को अपने लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं translate all languages app को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू video अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है translate all languages. हम इसे सर्च करेंगे। उसके बाद आपको स्क्रीन को इस तरह से स्लाइड करना है। उसके बाद ये एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। इसका लोगो आप देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को सबसे पहले यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना है, तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पर से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं अभी इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट है और इस तरफ हिंदी सेलेक्ट है। इसी तरह से आप यहाँ पर अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको उस लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है जिसे आप अपने लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं किस तरह से ट्रांसलेट किया जाता है। यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलेगा टेक्स्ट का ऑप्शन। यहाँ पर आपको कुछ भी टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने वर्ड टाइप किया है, हिंदी में ये ट्रांसलेट हो चुका है। आप इसे यहाँ पर से सुन भी सकते हैं, इसे कॉपी भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर ट्रांसलेट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन मिलेगा आपको कैमरा का। यहाँ पर से आप किसी भी वर्ड या फिर सेंटेंस का फोटो खींच करके आप उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर अगर कोई डॉक्यूमेंट है तो आप उसे भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ उसके बाद यहाँ पर आपका जो फोन का गैलरी है वो ओपन हो जाएगा। वहां पर से आपको जो डॉक्यूमेंट है उसे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप उसे अपने लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको वॉइस ट्रांसलेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप बोल करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, what is your name. तो यहाँ पर मैंने एक सेंटेंस बोला, what is your name. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ट्रांसलेट हो चुका है। तो इस तरह से आप यहाँ पर ट्रांसलेट कर सकते हैं कोई वर्ड या सेंटेंस। और यहाँ पर चैट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप किसी के साथ चैटिंग करते हैं तो उसे भी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। और इस एप्लीकेशन में सबसे नीचे में आपको मिलेगा हिस्ट्री का ऑप्शन। यहाँ पर से आप इस एप्लीकेशन का हिस्ट्री चेक कर सकते हैं।
जो भी आप यहाँ पर ट्रांसलेट करते हैं उन सबको आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा बुक मार्क का ऑप्शन। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.